शुब अप्राहनम बच्चो आईए पढ़ाई के इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं पंचमह पाठह पंडिता रमाबाई आई शुरू करते हैं पाठ पांच पंडिता रमाबाई इस्त्री शिक्षा क्षेत्रे अग्रगण्या पंडिता रमाबाई अठारा सो अठावन तमे खृष्टावदे जन्म अलभद इस्त्री शिक्षा के ख्षेत्र में अग्रगण यानि सबसे आगे जो रही पंडिता रमावाई का जन्म अठारसो सन अठारसो अठावन में हुआ तस्याहा पिता अनंत सास्त्री डोंग्रे उनके पिता अनंत सास्त्री डोंग्रे माता चो लक्ष्मी भाई आसी और माता लक्ष्मी भाई थी तस्मिन काले इस्त्री शिक्षा यहा स्थिती ही चिंत निया आसीत उस समय में इस्त्री शिक्षा के इस्तिती जो थी उसकी जो दसा थी वहाँ चिंत निया थी इस्त्री नाम क्रते संस्कृत सिक्षणम प्रायह प्रचलितम नासीत इस्त्रीयों के लिए संस्कृत सिक्षण यानि संस्कृत को पढ़ना प्रायशह प्रचलित नहीं था यानि अधिक प्रचलित नहीं था कि इस्त्रीयों को संस्कृत पढ़ना चाहिए किन्तू डोंग्रे रूडीवद्धाम धारणाम परित्यज्य स्वपतनिम संस्कृतम अध्यापयत किन्तू जो डोंग्रे महोदै थे रमाभाई की पिता उन्होंने इन रूडीवादी प्रथाओं को इपने चे प्रथाएं चली आ री हैं इस प्रकार कि उन प्र्थाओं को उन इस प्रकार कि धारनां को त्याग कर स्वपत्नी मुपनी पत्नी को संस्कृत मध्याप्यत, संस्कृत उन्होंने पढ़ाई एक दर्थम सह समाजस्य प्रतारणाम अपी असहद इसलिए इस कारण से उन्होंने समाज की अवहेलना को भी, समाज के अनादर को भी, समाज के बिरूद को भी असहद सहा अनंतरम रमा आपीस व मात्रू संसक्त सिक्षा प्राप्त वदि और बाद में रमा ने भी अपनी माता से संसक्त सिक्षा प्राप्त की कालक क्रमेड रमा यह पिता विपन नह सं जाता हूँ कालक क्रमेड यानि जैसे जैसे समय बीता गया तो रमा की जो पिता थे वह विप्रन्ह जाता यानि उनकी मृत्य होगी तस्याहा पितरो जेष्ठा भगनी च दुर्भिक्ष पीडिता हा दिवंगता हा उसके माता पिता बड़ी बहन और बड़ी बहन सब अकाल से पिलित होकर मृत्य को प्राप्त होगे दिवंगत होगे नि मृत्य को प्राप्त होगे पदंतरम रमा स्वजेश्ट भ्राता श्रह उसके बाद रमा अपने बड़े भाई के साथ पदभ्याम समग्र भारतम अब्रमत पैदल ही पूरे भारत समग्र भारत में अब्रमत घूमी भ्रमन गरमे घूमते हुए सा कोलकताम प्राप्ता वहा कोलकता वहांची कलकता पहुंची संस्कृत वयदुष्येन सा तत्रपंडिता सरस्वती चेती उपादि भ्याम विहोशिता संस्कृत में विद्वत्त के कारण, संस्कृत की विदुशी होने के कारण वहां पर वह पंडिता और सर्श्वती जैसी उपाधियों से जानी गई यानि वह उपाधियां उसे वहांपर प्राप्त हुई इस प्रकार की उपाधियां मिली तत्रेहु शा ब्रम्म समाजेन प्रभाविता बेदा ध्यनम अकरोथ वहीं पर वह ब्रम्म समाज से बड़ी प्रभावित हुई और नोने बेदुं का जो है वहाँ पर अध्यन किया पस्चात सा इस्त्री नाम क्रते वेदाधी नाम सास्त्रा नाम शिक्षा ये आंदोलम प्रारब्द वद्दी उसके पस्चात उन्होंने इस्त्री शिक्षा के लिए इस्त्री शिक्षा के लिए तथा बेदाधी और शास्त्रों की शिक्षा इस्त्रियों को मिले इसके लिए उन्होंने आपर आंदोलन प्रारब्द किया अठारसो अस्ती तमे ख्रिश्टाब्देव सन अठारसो अश्ची में सा विपिन विहारी दासें सहो उन्होंने विपिन विहारी दास के साथ बाकी पुर न्यायाले में कोट में विवाहम अकरूत विवाह किया सार्ध एक वर्षात अनंतरम तस्यापती दिवंगत हो और विवाह के सार्ध एक वर्ष यानि देड़ वर्ष बाद ही उनके पती की भी मिल्क्तियू हो गई तदंतरम सा पुत्रया मनोर्मया सह जन्म भूमी महराष्टम प्रत्यागचत इसके बाद पुत्री वह अपनी पुत्री मनोर्मा के साथ अपनी जन्म भूमी महराष्ट को लोट आई नारी नाम सम्मानाय शिक्षा यह चो नारियों के सम्मान के लिए और उनकी शिक्षा के लिए सा स्वकियम जीवनम अर्पित वती उन्होंने अपना संपून जीवन अर्पित कर दिया स्वाब्दिया की पुरा जीवन भूम नारियों के शिक्षा ब्यवस्ताय प्यादी के लगाएंगे लगाएंगे हंटर शिक्षा आयोग में उसके सामने नारी शिक्षा के विशय में उन्होंने अपना मत प्रस्तुत किया आयोक के उच्चा दिकाजू के सामने सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लेंड देशम गत्वती वह उच्च शिक्षा उपर की शिक्षा कॉलेज इत्यादी की शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लेंड देश गई तत्र इशाई धर्मश्य इस्त 열ी विशाई के उत्तम विचारी प्रभाविता जाता। वहाँपर वह इत valt द्हर्म में इस्तिरियों के विशाई में जो उत्तम विचार थे लोगने के उनको देखकर वहाँ बड़ी परभावी दुए क्योंकि वहाँ पर इस्तरों को शिक्षा देना अन्य चीज़ें भी हुआ करती है ठीक तो इस प्रकार से इसका आप अभ्यास करेंगे और इसके अर्थ को समझेंगे आज हम इतना ही परेंगे और इससे आगे हम अगली कक्षम परेंगे धन्यवाद